Term shares में। और यहाँ पे देखिए सब्सक्राइब का लाल बटन है, अगर आपने नहीं किया या फिर आपने बेल आइकन पर नहीं प्रेस किया तो ज़रूर कर दें ताकि आपको नए वीडियो की सूचना मिलती रहे। मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड, आज इस स्टॉक के बारे में, इस कंपनी के बारे में हम चर्चा करेंगे। और चर्चा करने का मेरा एक रीज़न है क्योंकि अभी हाल ही में मैंने ashok leyland पे एक रिव्यू दिया था और ashok leyland अभी एक छोटी प्राइस का स्टॉक है, लेकिन फंडामेंटली और टेक्निकली बहुत ज़बरदस्त कंपनी है और उनके पास काफ़ी ऑर्डर्स भी हैं। तो क्यों ना मारुति सुजुकी के बारे में बात की जाए, क्योंकि एक बड़ी प्राइस का स्टॉक है लेकिन फंडामेंटली बहुत अच्छी कंपनी है। हमारे भारत के जितने भी मार्केट है उसमें इसका सबसे बड़ा कब्जा है, नंबर 1 कंपनी है। मारुति की कार्स ऑब्वियसली लोग पहले प्रायोरिटी देते हैं ख़रीदने के लिए, भरोसा है लोगों को। और लेकिन अब इस भरोसे पे हम क्या निवेशक भी इस कंपनी में अब इन्वेस्ट करने का क्या समय है या जो लोग बने हुए उनको क्या करना चाहिए। तो पहले हम देखेंगे कि इसका प्राइस क्या है। देखिए 52 वीक जो हाई था 9,929 रुपये, यानी कि 10,000 रुपये आप समझिए। 10,000 से इसने लो बनाया था 5,900, यानी कि 6,000 के आसपास आजकल ट्रेड कर रहा है। मैं एग्जैक्ट प्राइस भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए BSE पे आज है 17 जुलाई 2019, 1:45 हो चुके हैं और 6,108 रुपये के भाव पे ट्रेड हो रहा है। थोड़ी सी गिरावट 51 रुपये के लगभग। और इस तरीके से अगर हम इसके मार्केट कैपिटल जो है इसका 1,84,419 करोड़ का है। अर्निंग पर शेयर है 248 का, पी रेशियो है 24.59 का और बुक वैल्यू है 1527 का और प्राइस टू बुक है 4 की, इंडस्ट्री पी है 21 की, डिलीवरी है 33% के आसपास और फेस वैल्यू रह गई है 5 की। तो मेन जो चर्चा का विषय है यहाँ पे कि अभी तक एक साल में जो रिटर्न यहाँ पे देख रहे हैं हम 34% की डाउनसाइड है, लॉस में है। और 6 महीने जिन्होंने 6 महीने पहले पैसे लगाए थे उनको भी 16.5% के आसपास का लॉस हो रहा है। तो इस तरीके से काफ़ी गिरावट आई है और ऑटो सेक्टर में पिछले कुछ सालों से ज़बरदस्त गिरावट है, 1-1.5 साल से तो ज़बरदस्त है। और जिसमें टाटा मोटर्स तो बहुत ही टूट चुकी है। टाटा मोटर्स के कई भारी डिसीज़न उनको महंगे पड़े, जैसा कि लैंड रोवर और चाइना यूएस में जो ट्रेड वॉर हो रहा है उस वजह से उनको काफ़ी नुकसान करना पड़ा। वहाँ पे कुछ समय के लिए प्लांट पे जो है होल्ड पे डालना पड़ रहा है। इस वजह से टाटा मोटर्स में भी हम अभी निवेश की कोई सलाह नहीं देते हैं। हाँ, लंबे समय के लिए अभी जब तक उसमें कुछ अच्छा उसके फंडामेंटल रिजल्ट्स दिख नहीं जाते, क्योंकि सिर्फ इंडिया में अच्छी प्रोडक्ट्स बना रहे इसका मतलब नहीं, क्योंकि सारा हमें बिजनेस देखना है कहाँ कहाँ से उनको रेवेन्यू जनरेट होता है। अच्छा, मारुति सुजुकी का क्या है कि ये इंडिया में ज़बरदस्त इसकी मार्केट है, 50% के आसपास की होल्डिंग है और लोग प्रेफर करते हैं मारुति के गाड़ियाँ लेने पे। तो अब जबकि ये 6000 के आसपास की इसकी प्राइस पे मिल रहा है, तो क्या हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए?
देखिए, मैंने ashok leyland पे तो भले ही कह दिया था कि उस पर अभी काफ़ी अच्छे ऑर्डर्स हैं, फंडामेंटली अच्छी है तो उस पर आप ख़रीदें, लेकिन मारुति सुजुकी पे मुझे थोड़ा सा डर इसलिए लग रहा है, इसलिए डर लग रहा है कि दो चीज़ें हमें और भी ध्यान में रखनी चाहिए कि हम कंपनियों को देख के उनके वैल्यूएशन अगर हमें अट्रैक्टिव मिल रहा है तो हम ख़रीद लें, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। हमें ये भी देखना है कि भारत में इस समय हो क्या रहा है, क्या परिवर्तन हो रहा है, गवर्नमेंट कौन सी है। देखिए, दो चीज़ें, एक तो ऐसी गवर्नमेंट है जो कोई डिसीजन लागू करने में देर नहीं लगाती। अभी उन्होंने इस बजट में कहा है कि 2025 तक जितनी भी मोटर बाइक्स हैं उनको इलेक्ट्रिक करना है और 2030 तक जितने भी फोर व्हीलर्स हैं, कार्स हैं, इनको जो है इलेक्ट्रिक करना है। अब इस तब्दीली में कंपनियों पे भार पड़ेगा क्योंकि उनको बहुत सारी चीज़ें चेंज करनी पड़ेंगी, फिर से नया उनको फंक्शन करना पड़ेगा सारी अपनी इंडस्ट्री को। दूसरी चीज़ है, इस चीज़ के लिए कंपनियां प्रिपेयर नहीं थी, ढीलम ढाली टाल मटोल ये सब चलता रहेगा। लेकिन अगर ये कंपनियां कोर्ट में भी जाती हैं तो कोर्ट ने ऑलरेडी जनहित के कामों में वो पहले से ही पॉल्यूशन को लेके बहुत अवेयर है। तो ऐसे में जैसे कि अभी 4 मानक जो कार की कंपनियां थीं, ऑटो सेक्टर्स थे, पॉल्यूशन की वजह से पहले ही कोर्ट की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से इनको कहा गया कि मानक 4 से 6 मानक की जो है आप करिए। अब जैसे इन्होंने कई हज़ार करोड़ अपने अपने कंपनियों ने इन्वेस्ट करके 6 मानक की लॉन्चिंग की तैयारी कर रही है, तभी ये एक फरमान आ गया है कि अब इनको इलेक्ट्रिक भी करना है 10 सालों के अंदर। तो इनके लिए ज़बरदस्त प्रेशर, अब ये कहीं जा भी नहीं सकते, इनको करना ही पड़ेगा मजबूरन, क्योंकि ना तो कोर्ट इनको हेल्प करने वाला है, क्योंकि ये जनता से जुड़ा हुआ सवाल है। दूसरी चीज़, गवर्नमेंट का ये भी एक मकसद हो सकता है कि जो हमारा फ्यूल हम इतना आयात करते हैं और बहुत सारा तेल जो है खपत होता है यहाँ पे, और बाहर जो इतने महंगे ख़रीदते हैं हम, जनरली हमारा 10-12 लाख करोड़ तो फ्यूल में ही एनुअल चला जाता है, इतना साल का जो फ्यूल खरीदते हैं हम बाहर से, उसी में खपत हो जाती है। तो वो भी एक गवर्नमेंट के लिए थोड़ी सी राहत की बात होगी, कुछ तो कटौती होगी। तो इन सब बातों को लेके, पॉल्यूशन प्लस फ्यूल को लेके जो डिपेंडेंसी हमारी क्रूड ऑयल पे, उन सब बातों को लेके गवर्नमेंट ने अभी इनको इंस्ट्रक्शंस दिए हैं। अब इसमें देखना है कि कौन सी कंपनियां पहले परफॉर्म करती हैं, कौन सी इलेक्ट्रिक गाड़ियां पहले लॉन्च करती हैं, उसके बाद इनके कुछ रिजल्ट्स में भी हलचल होगी, डाउन साइड या अप साइड, तो फाइनेंशियल भी देखनी होगी, हमें नज़र बनाए रखनी होगी। अगर ये बेहतर प्रदर्शन करती हैं, अगर इनका एग्जीक्यूशन अच्छे से होता है, अगर ये अप्लाई अच्छे से जल्दी करती हैं, समय पे करती हैं, तो इनके रिजल्ट्स अच्छे आएंगे। और जो इलेक्ट्रिक कार है उनमें गवर्नमेंट सब्सिडी भी दे रही है, लेकिन ये भी देखना है कि पब्लिक हमारे यहाँ की ऐसी है कि पहले देखती कि फलां एक आदमी ने पहले एक इलेक्ट्रिक कार ख़रीदी है, महंगी होती है और ख़रीदने पे क्या सक्सेसफुल है, तब वो दूसरे लोग भरोसा करना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं कि ताबड़तोड़ लोग ख़रीदना शुरू कर दें। तो ये भी यहाँ, हाँ, एक बार सक्सेसफुल हो गई गाड़ियाँ तो फिर लोग देखते हैं जब उनमें कोई कमियाँ नहीं है तो ख़रीदने लगते हैं लोग, रुझान उनका हो जाता है। तो इस तरीके से ऐसी कंपनियों में जिनकी बड़ी प्राइस है और अच्छे वैल्यूएशन भी हैं और हम इतने सालों से इन पे ट्रस्ट भी करके आ रहे हैं, लेकिन अब अपना पैसा तुरंत डालने की जल्दबाजी हम ऐसी कंपनियों पे नहीं करेंगे। थोड़ा रुकेंगे कुछ क्वार्टर्स या कुछ साल, और जब देखेंगे ऑटो सेक्टर बेहतर प्रदर्शन कर रहा है तो भले ही थोड़ी सी महंगी प्राइस पे मिले हमें, तब हम ले सकते हैं। लेकिन अभी डाल के पैसे बैठने का मतलब है कि हो सकता है कि अभी जैसे एक साल पहले किसी ने पैसे लगाए होंगे तो उनको 34% का नेगेटिव में रिटर्न है, 34% उनके पैसे कम हो चुके हैं। तो इस तरीके से हमें जल्दबाजी नहीं करनी होगी। तो कुछ फंडामेंटल हम देख लेते हैं। अभी इनके जून 1 यानी Q1 के रिजल्ट्स तो अभी नहीं आए हैं, लेकिन हम पुराने ही देख लेते हैं जिनको ना पता हो। देखिए दिसंबर 18 से मार्च 19 यानी Q4 के रिजल्ट्स हम देख रहे हैं। तो नेट सेल्स ज़बरदस्त थी यहाँ पे देखिए, और 9.57% की अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 17.21% की अपसाइड है और इंटरेस्ट भी इनका कम हुआ है। नेट प्रॉफिट तो इनका 20% के आसपास ज़बरदस्त है और मार्जिन भी इनका बहुत अच्छा है, मेंटेन कर लिया है। वहीं अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं, मार्च 18 से मार्च 19 में कंपेयर करते हैं, तो नेट सेल्स में 0.70% की अपसाइड है जो कि बराबर ही है, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 24.93% की डाउन साइड है। इंटरेस्ट लेकिन फिर भी कम हुआ है, और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ पे 4.60% की डाउन साइड है, मार्जिन में भी यहाँ 3.70 की डाउन साइड है ईयर ऑन ईयर में। तो अभी जून 1 के Q1 के रिजल्ट्स आने बाकी फाइनेंशियल ईयर 2020 के, तो हम उसका भी वेट कर रहे हैं कि कैसी स्थिति रहती है। और अगर हम रिटर्न वाइज देखते हैं फ़िलहाल 10 सालों में तो किस प्रकार का, देखिए 10 सालों में रह गए हैं रिटर्न जो 415% के आसपास, 5 सालों में 138% के आसपास, 4 सालों में 45% के आसपास, 3 सालों में 36% के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न है। लेकिन 2 साल से यहाँ पे बिल्कुल भी रिटर्न नहीं है नेगेटिव। हाँ, 1 वीक में 3% के आसपास के ज़रूर पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। तो इस तरीके से इनके रिटर्न्स हैं। और अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न में जाते हैं तो 56% की ज़बरदस्त प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है और कोई भी शेयर गिरवी नहीं है, एक अच्छी कंपनी है। mutual funds 39 हैं और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं 1027, जो कि अच्छी बात है। और इंडिविजुअल 4.39% जो खुदरा ग्राहक, क्योंकि बड़ी प्राइस है तो बहुत सारे लोग जो खुदरा होते हैं उनके पास इतनी बड़ी अमाउंट नहीं रहती, क्योंकि वो बड़ी क्वांटिटी के शेयर्स लेना चाहते हैं बजाय बड़े शेयर प्राइस के। ये एक खुदरा ग्राहक की जनरली सोच होती है। और यहाँ पे देखिए life insurance corporation of India ने भी ज़बरदस्त होल्डिंग बना रखी है 6.61% की, मतलब 6.5% के आसपास की, तो ज़बरदस्त है। LIC के पास तो बहुत पैसा है, तो कुछ भी कर सकती है, ख़रीद सकती है। तो इस प्रकार से मैं यही दोस्तों आप लोगों से कहना चाह रहा था कि कोई भी ऑटो सेक्टर में अभी पैसा डालने से पहले 2-4 बार सोचें, अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल करें, नज़र बनाए रखें। गवर्नमेंट से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, कोई भी फरमान आ जाता है तो इन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। Thank you for watching this video.